सो गाइस यहाँ तक का क्या हो चुका है, हमारा कंप्लीट हो चुका है। लेसन सेवन हमारा यहाँ पे होता है कंप्लीट। एंड यहाँ पे हमने क्या क्या सीख लिया था, हमने एक बार कंक्लूजन कर लेते हैं इसका, इस वाले लेसन का। इसमें हमने कर्सर लोडर सीखा, हमने एक अलग से अपना ऐप क्रिएट करा एंड उसमें क्या सीखा है गाइस, कैसे हम एक ऑलरेडी एग्जिस्टिंग डेटाबेस से दूसरे ऐप में जो अपना क्या है डेटा फैच है वो कैसे करेंगे। ओके, सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ तो हमने ये सीखी है। उसके बाद गाइस वही चीज़ हमने किसमें इंप्लीमेंट करी, अपने सनशाइन ऐप में इंप्लीमेंट करी है। एंड क्या करा है, अपना कर्सर लोडर इंप्लीमेंट करा है एंड देखा है कि कैसे हम अपने ऐप में क्या यूज़ कर सकते हैं, डेटाबेस इंप्लीमेंट कर सकते हैं एंड उसे यूज़ करके गाइस हम क्या कर सकते हैं, अपने ऐप को बेटर बना सकते हैं, राइट। तो यहाँ तक का गाइस एक पूरा हमारा हो चुका है, हमने सारे जो हमने जितना सीखा था वो इम्प्लीमेंट कर दिया है। जो यहाँ तक का फाइनल कोड वर्जन है आपको किसमें मिल जाएगा, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, तो आप वहाँ से इसका सनशाइन का जो फाइनल इस वक्त जो हमने चेंजेस करे हैं इन सारे चेंजेस का जो कोड है वो आपको नीचे मिल जाएगा, तो आप उसमें चेकआउट कर सकते हो गाइस अगर किसी की कोई एरर आ रही है। एंड अब हम किस पे पढ़ेंगे, अपने लेसन एट पे गाइस, जो क्या है एंड्रॉयड आर्किटेक्चर कंपोनेंट्स। ओके, तो मैं फिलहाल इसे क्या कर देता हूँ, बंद कर देता हूँ अपने प्रोजेक्ट को। एंड यहाँ पे गाइज अभी फिलहाल कुछ नहीं स्टार्ट करते हैं, तो फिलहाल इसे ऐसे ही छोड़ देते हैं। एंड बेसिकली अब बात कर लेते हैं गाइज अपने किसकी, क्योंकि जो अपना लेसन एट है उसमें क्या क्या होने वाला है एंड क्या क्या करेंगे वो देख लेते हैं। तो गाइज हमारा जो लेसन एट है, जैसे आपको अब नाम से समझ में आ रहा होगा, एंड्रॉयड आर्किटेक्चर कंपोनेंट्स, कौन कौन से हमारे कंपोनेंट्स इन्वॉल्व होते हैं जो हमारे एंड्रॉयड का आर्किटेक्चर होता है, राइट। तो गाइज इसको कुछ स्टेप्स में पहले वो की बात कर लेते हैं, फिर उसके बारे में आगे बात करते हैं। तो सबसे पहले जो हम इसमें बात करेंगे गाइस, क्योंकि जो हमारे एंड्रॉयड स्ट्रक्चर में हमें ज़रूरत होती है, ओके, आर्किटेक्चर में, वो सबसे पहले क्या होता है गाइस कि हमें क्या करना है, डेटाबेस को परसिस्ट करना है। अब जब इसका मैं कहता हूँ तो परसिस्ट करने का मतलब गाइस हमें एक डेटाबेस, एक डेटा है उसको क्या करना है, उसको परसिस्टेंट डेटा बनाना है। किसकी हेल्प से, एक लोकल डेटाबेस की हेल्प से, राइट। ये क्या हो गया गाइस, हमारा फर्स्ट स्टेप हो गया। ओके, सेकंड जो हमारा आर्किटेक्चर में बहुत इंपॉर्टेंट होता है, जो अभी तक हमने कई बार डिस्कस कर चुके हैं, वो क्या होता है कि हमें मैनेज करना होता है किसको, लाइफ साइकिल को, किसको हैंडल करने के लिए, रोटेशन को हैंडल करने के लिए। ये चीज़ मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूँ कि गाइस कैसे रोटेशन हमारी लाइफ साइकिल इवेंट्स पे क्या है, बहुत प्रॉब्लमेटिक हमारी मेमोरी लीक्स क्रिएट कर सकते हैं। इसीलिए हम क्या करते हैं, उसे हमें चाहिए कि हमें आना चाहिए कि उसे कैसे हैंडल करें। फिर हमारा अगला स्टेप कौन सा है कि हमारे ऐप को हमें क्या चाहिए कि हमारा ऐप मॉड्यूलर हो, ताकि जो हमारा कोड है वो easy to use and reuse करने में क्या हो, हमें आसानी हो। तो गाइज मैं इसलिए हमेशा आपको बताता हूँ कि जो हमारा मॉड्यूलर ऐप है, राइट, हम कैसे क्रिएट कर सकते हैं, कौन-कौन से एफिशिएंट वेज हैं हमारे ये चीज़ क्रिएट करने के लिए। इसके बाद हमारा नेक्स्ट स्टेप क्या है कि हमें ऐसा अपना कोड लिखना है कि हमारा क्या प्रिवेंशन ऑफ एरर्स करनी है गाइस, प्रिवेंशन ऑफ एरर्स करनी है एंड हमें ओवरराइट ऑफ कोड बचाना है। ओवरराइट ऑफ कोड मतलब कि मुझे कोशिश करनी है कि मैं ज़्यादातर ऐसा कोड लिखूं, बेस कोड, जो मुझे क्या करना नहीं पड़ेगा, इस रिपीट ना करना पड़े। अब इसका मेन यूज अभी तक हमने कहाँ करा है, जैसे हम ऑब्जेक्ट क्रिएट कर लेते हैं डेटाबेस का, हमने कोई हैंडल करने के लिए ओपन हेल्पर क्रिएट कर लिया या कुछ और जो ऑब्जेक्ट क्रिएट कर लिए हैं हर उसके की, ताकि हमें उसका बार बार रीयूज कर सकें, हमें रीराइट नहीं करना पड़े। इससे क्या होता है कि हमारी एरर्स आने के चांसेस भी कम हो जाते हैं। कॉन्ट्रैक्ट क्लास है, जैसे कॉन्ट्रैक्ट क्लास हम क्या कर रहे हैं, हमने एक कोड लिखा और फिर उसे रीयूज करते रहते हैं हर जगह, राइट, अपने डेटाबेस में। तो गाइस ये क्या होता है, एग्जाम्पल होते हैं सिर्फ किसके, एरर प्रिवेंशन के एंड कोड रीयूज के। सो गाइस हमारा जो एंड्रॉयड आर्किटेक्चर कंपोनेंट होता है वो किस लिए बना होता है, ताकि वो फैसिलिटेट कर सके हमें किसमें जितने भी हमारे कॉमन चैलेंजेस होते हैं जो हम फेस करते हैं एंड्रॉयड डेवलप करते वक्त, राइट। एक Android app develop करते वक्त ये वाले जो चैलेंजेस होते हैं, चाहे वो डेटा परसिस्टेंस का हो, रोटेशन का हो, एरर एंड प्रिवेंशन का हो, मॉड्यूलैरिटी का हो, या फिर ऐप रीयूज कितना हमारा जो कोड है वो रीयूजेबल है, कैसे वर्क करता है, ओके, ये सब चीज़ें हमारी क्या है, बहुत इंपॉर्टेंट है। तो जो हमारा आर्किटेक्चर कंपोनेंट्स होता है वो इन सबको क्या करता है, कवर करता है। अब गाइस इसमें कौन-कौन से हमारे कंपोनेंट्स आते हैं उस पर बात कर लेते हैं। तो गाइस इसमें सबसे पहला हमारा कौन सा आता है, जो हमारा एंड्रॉयड आर्किटेक्चर कंपोनेंट्स में सबसे पहले हमारा क्या आएगा, रूम आता है। ओके, फर्स्ट कंपोनेंट होता है जो इन सारी प्रॉब्लम्स को सॉल्व करने के लिए यूज करते हैं वो होता है रूम। तो गाइस ये बेसिकली क्या होता है, एक हमारा नया एसक्यूलाइट ऑब्जेक्ट रिलेशनल डेटाबेस होता है, जिसको क्या करते हैं गाइस, मैपिंग करते हैं लाइब्रेरी, मैपिंग लाइब्रेरी के लिए यूज करते हैं। तो गाइस इसमें कंफ्यूज होने की जरूरत नहीं है, जैसे जैसे हम आगे बढ़ेंगे इस पर डिस्कस करेंगे कि ये रूम क्या है। तो ये क्या हो गया, हमारा फर्स्ट कंपोनेंट हो गया क्या, एक new SQLite object relational mapping library. तो बेसिकली क्या हो गया, एक ये मैपिंग लाइब्रेरी होती है जो किस पे वर्क करती है, हमारी ऑब्जेक्ट रिलेशनल पे वर्क करती है, कौन सी, एसक्यूलाइट टाइप की। ओके, तो ये तो हो गया गाइस हमारा फर्स्ट कंपोनेंट किसका, एंड्रॉयड आर्किटेक्ट, आर्किटेक्चर कंपोनेंट्स का। अब किस पे आते हैं, सेकंड पार्ट पे आते हैं इसके, जो क्या है हमारा लाइव डेटा। और लाइव डेटा में बेसिकली हम किस चीज से डील करते हैं, जैसे इसके आपके नाम से समझ में आ रहा होगा लाइव डेटा, राइट। तो लाइव डेटा में बेसिकली गाइस क्या हो रहा है, जो हमारे चेंजेस हो रहे हैं किसमें, डेटाबेस में, उसको ट्रैक करता है। मतलब लाइव चेंजेस जो हो रहे हैं उसको ट्रैक करने के लिए हम क्या यूज करते हैं, लाइव डेटा यूज करते हैं। तो, तो लाइव डेटा तो हो गया गाइस ये। अब किस पे चलते हैं, हमने थर्ड कंपोनेंट पे चलते हैं। थर्ड कंपोनेंट क्या आ गया हमारा, व्यू मॉडल। ओके, तो हमारा व्यू डेटा आ जाता है गाइस कैश फाइल्स। तो ये बेसिकली व्यू डेटा का काम क्या होता है, ये कोई भी एक कंपोनेंट की क्या क्रिएट करता है, कैश फाइल्स क्रिएट करता है, जो हमें क्या चाहिए होता है, कॉन्फ़िगरेशन चेंज को सर्वाइव करे। मतलब अब गाइस आपको कोई चेंजेस करने हैं राइट कॉन्फ़िगरेशन में, लेकिन आपको चाहिए कि जो हमारी वो वाली चीज़ है एक, अगर हमारा पूरा ऐप में सारी फंक्शनैलिटी चेंज हो जाए, वो चीज़ हमें दोबारा से वैसी मिल जाए, राइट। तो उसे क्या कहते हैं, कैश चेंज, कॉन्फ़िगरेशन चेंज कहते हैं। और व्यू मॉडल का काम क्या होता है, उस कॉन्फ़िगरेशन चेंज में जो आपकी प्रेफरेंसेस हैं उन्हें सर्वाइव कैसे करना है। तो सर्वाइव कैसे करते हैं गाइज, वो कैश फाइल्स क्रिएट करके, राइट।
ऑलरेडी आपने अपने ऐप में देखा होगा हमारे पास क्या क्रिएट होती हैं, कैश फाइल्स क्रिएट होती हैं, राइट, हमारे मोबाइल में। तो कोई भी ऐप होता है उसकी कैश फाइल्स जो क्रिएट होती हैं वो इसीलिए होती हैं जो कि किसको सर्वाइव कर सके, वो जो कॉन्फ़िगरेशन चेंज होता है उसको सर्वाइव कर सके। तो ये हो गया कौन सा हमारा थर्ड, जो थर्ड कंपोनेंट जिसको हम आगे डिस्कस करेंगे। उसके बाद आते हैं गाइस फोर्थ कंपोनेंट पे। इससे आप थोड़े फैमिलियर हो, क्या है हमारा लाइफ साइकिल। एंड बेसिकली यहाँ पे हमारे लाइफ साइकिल का क्या काम होता है गाइस कि जो नॉन साइकिल लाइफ इवेंट्स होते हैं उनको अवेयर करवाना किससे, हमारे लाइफ साइकिल इवेंट को। मतलब कि जो हमारा अब गाइस कोई एक प्रोसेस है वो कौन से हमें चाहिए कि ऑन पॉज पे या ऑन स्टॉप पे वर्क करे, राइट। अब वो हमारा लाइफ साइकिल इवेंट तो नहीं है, लेकिन मुझे क्या चाहिए कि उसे अवेयर करवाना है लाइफ साइकिल इवेंट का। तो जब मैंने उस चीज़ को ऑन स्टॉप में डाल दिया तो वो हमारा क्या लाइफ साइकिल अवेयर हो चुका है। हमारा लाइफ साइकिल इसमें क्या यूज़ करेंगे हम अवेयर करवाने के लिए किसको, उसके कि उसकी लाइफ साइकिल अवेयर करवाए जाए ताकि उसे पता चल जाए कि अब कौन सी स्टेज चल रही है। तो ये हमारे चार कंपोनेंट्स हैं जिसके साथ हम वर्क करेंगे एक साथ एंड देखेंगे कि कैसे वर्क करता है हमारा जो आर्किटेक्चर है किसका, एंड्रॉयड कंपोनेंट्स का, वो कैसे वर्क करेंगे एंड कैसे एक साथ हम इन सारे का जो हमारा क्या एसक्यूलाइट, फिर आ गया हमारा किसमें जो चेंजेस आ गए, फिर कैश फाइल्स, फिर लाइफ साइकिल। ओके, ये हमारी चारों चीजें हैं जिस पे हम वर्क करेंगे। अब गाइस देख लेते हैं, जैसे हर प्रोजेक्ट की तरह हम क्या करेंगे, इसमें भी एक ऐप से शुरुआत करेंगे। तो गाइस यहाँ पे हमारा कौन सा होने वाला है, ऐप शुरू होने वाला है, कौन सा, to do list. And to do list में बेसिकली क्या है, हम टास्क सेट करेंगे। जैसे एक प्रायोरिटी के साथ टास्क सेट करोगे आप कि टास्क वन, टास्क टू, कौन सा टास्क करना है। आप इसमें क्या देख सकते हो, एक फ्लोटिंग बटन है जिससे आप ऐड कर सकते हो कोई भी नया टास्क। एंड जैसे अगर मैंने इस पर क्लिक करा तो आप देख सकते हो गाइज मेरे पास एक नई एक्टिविटी खुल गई है जिसमें मैं कोई भी एक टास्क नया ऐड कर सकता हूँ। मैंने टास्क थ्री कर दिया और इसकी प्रायोरिटी देके मैं सिंपल ऐड पे क्लिक करके ये मेरा यहाँ पे ऐड हो गया। अब मैं इसे क्या कर सकता हूँ गाइज, यहाँ पे आप देख सकते हो, इसे चेंज भी कर सकते हो, आप इसे अपडेट भी कर सकते हो। तो किसके पास आ गया, हमें अपडेट आ गया एंड इसे अपडेट भी हो चुका है हमारा, राइट। अब अगर इसे डिलीट करना हो आपको तो सिंपल इसे स्वाइप करके आप डिलीट भी कर सकते हो। तो यहाँ पे क्या हो गया गाइज, हमारे कुछ चेंजेस हो गए, राइट। तो ये वाला जो हमारा टू do list वाला ऐप है, अब इस पे वर्क करेंगे। ये क्या है गाइज, फाइनल इंटरफेस है हमारे ऐप का। इसे स्टेप बाय स्टेप हम बिल्ड करेंगे। Layout मैं ऑलरेडी प्रोवाइड करवा रहा हूँ इसका, हमें Layout पे वर्क नहीं करना है, हमें इस पे क्या करना है, फंक्शनैलिटी सीखनी है। क्या क्या सीखना है गाइज इसमें हमें, कि जो हमारी स्टेट्स हैं, रूम कैसे वर्क करता है, लाइव डेटा क्या करेगा, view holder, sorry view holder नहीं, व्यू मॉडल जो है हमारा, okay, and life cycle events. तो गाइज ये चारों चीजें हमें इंप्लीमेंट करके देखनी है कि कैसे वर्क करेंगी, कैसे हम इंप्लीमेंट करेंगे। तो अब किस पे चलते हैं गाइज, अपने ऐप पे चलते हैं। एंड डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको ऐप का लिंक मिल जाएगा। तो आपको सिंपल दो ही चीज़ें, मैं हमेशा आपको एक ही बात बताता हूँ गाइज, या तो आप आ, किसको प्रोजेक्ट को इंपोर्ट करके एक बार कोशिश कर लेना। अगर आपकी इंपोर्ट में एरर आ रही है तो मेरे साथ साथ कॉपी करके देख लेते हैं, मैं आपको दिखा देता हूँ कॉपी कैसे करना है। एंड क्या कर लेते हैं, अपना एक नया प्रोजेक्ट क्रिएट कर लेते हैं। तो गाइज यहाँ पे जैसे ही आप लिंक पे क्लिक करोगे, किसके गिटहब के लिंक पे जो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में गिवन है, तो आपके क्या खुल जाएगा, ये खुल जाएगा। इसमें हमारा कौन सा क्रिएट एंट्री हमारा क्या है, टास्क क्रिएट करने वाला ऐप आ चुका है। इसमें सिंपल आप किसमें जाओगे, ऐप को किसमें जाना है, ऐप में जाना है, कोई इशू नहीं है यहाँ पे। यहाँ पे हमें कौन कौन सी फाइल्स खोलनी है गाइस, मेन फाइल खोलनी है सबसे पहले। एंड मेन में आपके पास यहाँ पे दिख रहे हो कि कौन कौन सी हमारे पास तीन फोल्डर है, टू do list है, रिसोर्स फोल्डर है एंड मैनिफेस्ट है। तो आप टू do list खोल लोगे, रिसोर्स खोल लोगे एंड क्या खोल लोगे, मैनिफेस्ट खोल लोगे सबसे पहले। तो यहाँ पे इसे क्या कर दूंगा मैं गाइस, क्लोज कर दूंगा। अब मुझे इसका काम नहीं है, हमारे कौन से तीनों इंडिविजुअल फोल्डर्स ऑलरेडी खुल गए हैं। अब आप इसमें देख सकते हो गाइस हमारे पास क्या क्या है। हमारे पास इसमें तीन तो एक तो एक्टिविटी है जो क्या है ऐड टास्क एक्टिविटी, फिर है मेन एक्टिविटी और फिर है एक अडेप्टर क्लास। अडेप्टर क्लास आपको पता है गाइस हम क्यों यूज करते हैं, किसी भी एक डेटाबेस से अपना डेटा फेच करने के लिए। अब यहाँ पे इन तीनों को खोल लेते हैं, जो हमारी जावा क्लासेस हैं उन्हें खोल लिया। अब ये मेरी कौन सी तीनों जावा क्लासेस खुल चुकी हैं गाइस फिलहाल। एंड इसके बाद मैं क्या खोल लूंगा, अपना डेटाबेस भी ओपन कर लूंगा यहाँ पे। तो ये क्या है, डेटा टास्क एंट्री मेरी खुल गई है, जो डेटाबेस है यहाँ पे खुल चुकी है गाइस। कौन सी मेरी टास्क जो कौन सी थी, add task activity, main activity and task adapter. Okay, तो गाइस ये जो डेटाबेस में मेरी टास्क एंट्री डॉट जावा थी इसे भी मैं ओपन कर लूंगा सिंपल। एंड यहाँ पे क्या खुल गई है मेरी, ये खुल गई है। इसमें बेसिकली क्या होगा गाइस, इससे डेटा Input होगा। इस पे कोड पे डिस्कस करेंगे गाइस पूरा Input पूरा इंपोर्ट करने के बाद कि क्या इस पे क्या हो रहा है, एंड उसके बाद डिस्कस करते हैं कोड इसका। बट फिलहाल इसे कॉपी पेस्ट कर लेते हैं। तो ये क्या हो गई, हमारी फाइल्स हो गई हैं। एंड uh, ये कौन सी हो गई मेरी एक्सएमएल फाइल हो गई। एंड इसमें गाइस रिसोर्स फोल्डर भी आ गया हमारा। एंड एक काम और करना गाइस आप, ये जो क्रिएट एंट्री हमारा ऐप है राइट, इसको कोड को डाउनलोड भी एक बार कर लेना आप, कि अगर हमें किसी कोड की बाद में ज़रूरत पड़ी तो आपके पास हमेशा अवेलेबल रहना चाहिए यहाँ पे। ओके, तो आप सिंपल इसे क्या कर लो, डाउनलोड कर लो। तो यहाँ मेरा डाउनलोड हो चुका है, मैं इसे सिंपल बंद कर दूंगा। उसके बाद देख लेते हैं गाइस जो हमारे ड्रॉएबल्स और ये वाली फाइल्स हैं, इसमें देख लेते हैं इसमें कोई चीज़ तो नहीं है हमारी जो चेंजेस करने हैं। तो ड्रॉएबल खोल लिया मैंने, Layout खोल लिया, मैप में देख लेते हैं कोई ऐसी वाली वैल्यूज़ तो नहीं है जो मुझे चाहिए, और वैल्यूज़ का फोल्डर खोल लिया मैंने सिंपल यहाँ पे, ठीक है। तो मेरे यहाँ पे सारे वो खुल गए गाइस। ड्रॉएबल में आप देख सकते हो एक ग्रेडियंट फाइल पड़ी हुई है हमारी प्रायोरिटी सर्कल के नाम से, तो मुझे ये भी चाहिए। फिर मेरे Layout में तीन है, तीन एक्सएमएल फाइल्स हैं। फिर हमारी यहाँ पे सिंपल जो हमारा मैप है उसमें कोई नॉर्मली आइकन पड़ा हुआ है तो मुझे इसकी ज़रूरत नहीं है, मैं बंद कर दूंगा। एंड यहाँ पे वैल्यूज़ में हमारे चार वो हैं files, colour file, diamonds file, strings and styles. Okay, तो ये मैं सिंपल खोल लूंगा, इसे बंद कर देते हैं। यहाँ पे हमारी सारी फाइल्स आ गई। ओके गाइज, ये हो गया हमारा ये। एंड सिंपल स्टाइल की आ गई, स्ट्रिंग्स, डायमंड एंड कलर्स, ये तो आ गई गाइज ये। इसके बाद क्या आ गया हमारा Layout आ गया। Layout की तीनों फाइल मैं ओपन कर लेता हूँ। तो यहाँ पे मैंने तीनों फाइल ओपन कर ली है गाइज Layout की। एंड ये तीनों फाइल्स खुल के हमारी आ गई हैं। कौन कौन सी? Activity add task, activity main and activity कौन सी है, टास्क Layout है, सॉरी। तो ये हो गया हमारा ये। एंड ड्रॉएबल में हमारा कौन सा है, एक एक्सएमएल फाइल क्रिएट करी हुई है, यहाँ पे इसे भी खोल लेते हैं। तो मेरी ये भी खुल चुकी है गाइस। तो ये हमारा सारी चीजें खुल चुकी हैं। अब गाइस हमें बस सिंपल क्या करना है, इन फाइल्स को करना है, कॉपी पेस्ट करना है। एक बार श्योरिटी से देख लो गाइस कि सारी हमारी फाइल्स हैं डेटाबेस की आ गई, तीनों जावा क्लास मेरी ये आ चुकी हैं। एंड इसके बाद मेरी कौन सी आ गई, ग्रेडियंट फाइल आ गई है। उसके बाद कौन सी आ गई गाइस हमारी, जो हमारी Layout के तीनों फाइल्स थी वो आ चुकी हैं यहाँ पे। फिर कौन सी आ गई हमारी, कलर आ गई, जो इतनी वैल्यूज की चार फाइल्स थी वो आ चुकी हैं। एंड एक मैनिफेस्ट आ चुकी है। तो गाइस कहाँ से शुरू करेंगे, अपने ही शुरू कर लेते हैं मेन एक्टिविटी से। एंड इस चीज़ का हमेशा ध्यान रखना गाइस, हमारा जो मेन नेम क्या लिखेंगे हम, टू Do List. ओके, तो यहाँ पे शुरू करते हैं किससे, टू Do List से शुरू करते हैं।